स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। अब हम करेंगे कक्षा छः में विषय हिंदी का प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र का सॉल्यूशन। तो चलिए करते हैं इसका सॉल्यूशन। पहला प्रश्न है, चिड़िया को किससे प्यार था? उत्तर होगा अन्न से, अ। अगला है, जुंडी का क्या अर्थ होता है? उत्तर होगा द, ज्वार की बाली। अगला है, चिड़िया नदी से क्या लाती है, क्या ले जाती है? उत्तर होगा ब, जल का मोती। अगला है, वह चिड़िया जो कविता के कवि कौन है? उत्तर होगा स, केदारनाथ अग्रवाल। अगला है, चिड़िया किसका दिल टटोलती है? पांचवें का उत्तर होगा नदी का, स। अगला है, कार्निस पर चिड़िया ने कितने अंडे दिए थे? उत्तर होगा ब, तीन अंडे। अगला है सातवां, नादान दोस्त कहानी के लेखक कौन है? उत्तर होगा अ, प्रेमचंद। अगला है, चिड़िया के अंडों के लिए बिस्तर, पानी, दाना आदि की व्यवस्था करना केशव और श्यामा का प्रयास अंततः कैसा था? नादानी भरा था, स। अगला है, तीन अंडे हैं अभी बच्चे नहीं निकले, यह वाक्य किसने किससे कहा? उत्तर होगा द, केशव ने श्याम से। अगला है, कार्निस पर अंडे किस पक्षी के थे? कार्निस पर अंडे चिड़िया के थे, द। अगला है, केशव और श्यामा अंडों की क्या करना चाहते थे? हिफाजत करना चाहते थे, उत्तर होगा अ। केशव और श्यामा कैसे बच्चे थे? केशव और श्यामा नादान बच्चे थे, ब। बारहवें का ब आएगा। अगला है, केशव की बहन का नाम क्या था? केशव की बहन का नाम श्यामा था, ब। अगला है, कार्निस तक पहुंचने के लिए किसकी सहायता ली गई थी? उत्तर होगा स्टूल और चौकी की, द। अगला है, लेखिका को परिवार में सभी लोग क्या कहकर पुकारते थे? उत्तर होगा द, जीजी। अगला है, लेखिका को चश्मा लगाने पर उनके चेहरे चचेरे भाई उन्हें क्या कहकर चिढ़ाते थे? उत्तर होगा अ, सूरत बनी लंगूर की। अगला है, लेखिका को शुरू शुरू में चश्मा लगाना बड़ा कैसा लगता था? उत्तर होगा अ, अटपटा। अगला है, बचपन पाठ किसकी रचना है? उत्तर होगा द, कृष्णा सोबती की।
अगला है, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या क्या काम करती थी? उत्तर होगा अ, अपनी जुराबें धोती थी तथा जूतों पर पॉलिश कर चमकाती थी। अगला है, लेखिका को हर शनिवार की सुबह अच्छी क्यों नहीं लगती थी? क्योंकि ऑयल ऑयल पीना पड़ता था। स। तो ये था बच्चों हमारा कक्षा छः में विषय हिंदी का प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र का उत्तर। तो जुड़े रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद।